नमस्कार, मैं हूँ गीतिका पांडे और आप देख रहे हैं मध्य प्रदेश का number one news channel clean news MP. चलिए देखते हैं मध्य प्रदेश की सभी शाम तक की मुख्य खबरें फटाफट अंदाज में। किसानों के लिए अच्छी खबर, नहीं लगेगा ब्याज, सीएम शिवराज ने अधिकारियों को दिए निर्देश। प्रदेश सरकार द्वारा किसानों को बड़ी राहत दी गई। दरअसल अब समर्थन मूल्य पर उपज विक्रय के बाद किसानों को जिस दिन भुगतान किया जाएगा, उसी दिन से ऋण खाते में राशि जमा मानी जाएगी। किसानों के खाते में बकाया नहीं दिखेगा और उन्हें ब्याज भी नहीं देना पड़ेगा। इसका लाभ लाखों किसानों को होना है। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री द्वारा बड़ी घोषणा की गई। इसके तहत नागरिक आपूर्ति निगम किसानों से कटौती की गई। नरोत्तम का दिग्विजय पर हमला, बोले भगवा को आतंकवाद बताते हैं, लेकिन जेएमबी और एचयूटी पर सवाल नहीं उठाते। मध्य प्रदेश के गृह मंत्री डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा ने पूर्व मुख्यमंत्री और कांग्रेस के राज्यसभा सदस्य दिग्विजय सिंह पर हमला किया। उन्होंने कहा कि भगवा को आतंकवाद बताने वाले, जाकिर नायक को शांति दूत बताने वाले दिग्विजय सिंह कभी जेएमबी और एचयूटी के आतंकवादियों पर कोई सवाल नहीं उठाते। समाज को तोड़ने का इनका कुत्सित प्रयास मध्य प्रदेश में नहीं चलेगा। ग्यारह पशु चिकित्सा वाहन को सांसद दिखाएँगे हरी झंडी, टोल फ्री नंबर उन्नीस सौ बासठ में मिलेगी मदद। मध्य प्रदेश के रीवा जिले में पशुधन संजीवनी योजना के अंतर्गत 11 पशु चिकित्सा वाहन मिल गए। ये वाहन पशु चिकित्सा के लिए उपयोगी होंगे और पशुपालन विभाग के द्वारा पशुओं के उपचार और संचार के लिए उपयोग किए जाएँगे। इस विषय में उप संचालक पशुपालन विभाग डॉक्टर राजेश मिश्रा ने जानकारी दी। एमपी विधानसभा चुनाव से पहले कांग्रेस को झटका, पूर्व विधायक ने छोड़ा सात भाजपा ज्वाइन की। ग्वालियर चंबल संभाग में खुद को बहुत मजबूत बता रही कांग्रेस को विधानसभा चुनाव से पहले एक झटका लगा। पूर्व विधायक और पार्टी के नेता सत्यप्रकाश सखवार ने आज कांग्रेस छोड़ दी और भाजपा को ज्वाइन कर लिया। सखवार ने पिछला चुनाव बीएसपी के टिकट पर लड़ा था, लेकिन हार गए थे। उसके बाद उन्होंने कांग्रेस ज्वाइन की थी, लेकिन कुछ साल में ही उनका कांग्रेस से भी मोह भंग हो गया। बिजली कर्मचारियों ने फिर खोला मोर्चा। संविदा स्वास्थ्य कर्मियों के बाद अब मध्य प्रदेश की बिजली कंपनीज के कर्मचारियों के राज्य की शिवराज सरकार के खिलाफ मोर्चा खोल दिया। लंबे समय से मांगे पूरी न होने के चलते अब प्रदेश के सत्तर हजार बिजली अधिकारी कर्मचारी हड़ताल पर जाने को विवश हो गए। सीएम शिवराज सिंह चौहान को ढाई महीने में तेरह पत्र लिखने के बाद मिलने का समय न देने अब यूनाइटेड फोरम ने पीएम मोदी को पत्र लिखा है। एमपी बोर्ड दसवीं और बारहवीं के रिजल्ट की तारीख जल्द एमपीबीएससी.एनआईसी.इन पर होगी घोषित। राज्य शिक्षा केंद्र मध्य प्रदेश ने सोमवार को पांचवीं और आठवीं का रिजल्ट जारी कर दिया। अब दसवीं और बारहवीं के विद्यार्थियों को मध्य प्रदेश माध्यमिक शिक्षा मंडल के द्वारा रिजल्ट जारी करने का इंतजार है। माना जा रहा है कि इसी हफ्ते ये रिजल्ट जारी हो सकता है, जिसकी सूचना एमपी बोर्ड अपनी वेबसाइट पर घोषित करेगा।
इंदौर वैष्णो देवी स्पेशल ट्रेन की बढ़ाई फेरे, अब दोनों दिशाओं में लगेंगे साथ साथ फेरे। पश्चिम रेलवे ने ग्रीष्मकालीन छुट्टियों को देखते हुए इंदौर से वैष्णो देवी तक स्पेशल ट्रेन चलाने की घोषणा की। ट्रेन पहले दोनों दिशाओं में दो दो फेरे लगाने वाली थी, लेकिन वैष्णो देवी जाने वाले यात्रियों की संख्या अधिक है, इसलिए ट्रेन के फेरों में परिवर्तन किया गया। ये ट्रेन अब दोनों शहरों में साथ साथ फेरे पूरी करेगी। ग्रीष्मकालीन छुट्टियों के दौरान गाड़ियों में यात्रियों को अतिरिक्त भीड़ को ध्यान में रखते हुए पश्चिम रेलवे रतलाम मंडल से होकर इंदौर से वैष्णो देवी कटरा के मध्य स्पेशल ट्रेन का परिचालन स्पेशल किराए के साथ किया जाएगा। बादल छाए, लू से राहत पर सताने लगी उमस, बादलों ने बढ़ाई रात में बेचैनी। वर्तमान में मध्य प्रदेश के मौसम को प्रभावित करने वाली कोई विशेष मौसम प्रणाली सक्रिय नहीं, लेकिन हवाओं के साथ आ रही नमी के कारण बादल छाने लगे हैं। साथ ही कहीं कहीं वर्षा भी होने लगी। पिछले 24 घंटों के दौरान मंगलवार सुबह साढ़े सात बजे तक दमोह में एक ग्वालियर में शून्य दशमलव छह मिलीमीटर वर्षा हुई। मध्य प्रदेश में एमबीबीएस द्वितीय और तृतीय वर्ष की हिंदी पुस्तकें एक साथ होंगी तैयार। एमबीबीएस की द्वितीय और तृतीय वर्ष की हिंदी में पुस्तकें एक साथ तैयार की जाएंगी। प्रथम वर्ष की पुस्तकें तैयार करने की जिम्मेदारी गांधी मेडिकल कॉलेज को दी गई थी, पर अब पुस्तकें तैयार करने के लिए एजेंसी का चयन किया जा रहा है। एजेंसी के साथ यह अनुबंध किया जाएगा कि उसे पुस्तकें कितनी मात्रा में और कब प्रकाशित करनी है। सोयाबीन उत्पादन में और चार लाख टन का इजाफा। The soybean processors association of India के अनुसार इस सीजन में सोयाबीन की उपलब्धता अनुमान से बेहतर रहने वाली है। सोपा ने आज ताजा आंकड़े जारी करते हुए अपने ही पूर्वानुमान को बदल दिया है। सोपा के एग्जीक्यूटिव निदेशक डीएन पाठक ने सोमवार को ताजा आंकड़े जारी कर दिए। देश के प्रमुख सोया उत्पादक राज्यों में सर्वे के आधार पर जारी आंकड़े बता रहे हैं कि अब बड़ी मात्रा में सोयाबीन क्रशिंग के लिए स्टॉकिस्ट के हाथों में है।
तो ये थी शाम तक की मुख्य खबरें। रोजाना ऐसे ही मध्य प्रदेश से अपडेट रहने के लिए Clean News MP को अभी सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।